इसका प्रारंब शुभारंब हर समय हम प्रोफेसर जितेंद्र भाई शाह से निवीदन करते हैं उनसे हम अनुरोध करते हैं कि करपा करके शुभारंब करने का कि करपा करें प्रोफेसर जी सित्रिपाथी जी जो हमारे बीयल इंस्टिटिट आप इंडिलोजी के विरेक्टर हैं आज हमारे साथ हमारे संस्तान के अध्यक्ष्र महोदय श्री राजकुमार जैन उस्वाल जी जुड़े हुए हैं प्रोफेसर जी सित्रिपाथी जी है आज के विद्वान वक्ता प्रोफेसर मिथिलेश चतुरवीदेजी है और अनेक विद्वान और जिख्यांसु मित्रा आज हमारे साथ जुड़े हुएं मैं उन सभी का स्वागत करता हूँ ICPR एवं भुगिला लेचन इंस्टिटिट ओफ इंडोलोजी के संयुक्तत अत्वाव धान में आयोजी आलोचनात्म चिंतन तर्क एवं भाशादर्शन पर यह व्याख्यान शुंखला का यह द्वीती व्याख्यान है इछले सब्ता हमने प्रोफेसर गोदावरिश मिश्रजी से एक अत्यंत महत्वपूर्ण विश्याई पर व्याख्यान सुना सबी श्रोता जनोंने बहुती रसपूर्वक सुना और स्वागत भी किया उसी श्रिंखला में आज प्रोफेसर मिथिलेश चतुरवेदी जी बरत्रोहरी का दर्शन और उसमें तर्क एवं आगम की स्थिती इस पर याख्यान देंगे आप सभी जानते हैं कि भुगिला लहचंद भारतिय संस्कृति विद्यामंदीर विगत चार दश्रकों से भारतिय विद्याओं के विवीद विशयों पर अनीक विद कार्यक्रमों का आयोजन करता रहा है आज इस श्रिंखला में एक और कर्यक्रम का सुयोग हो रहा है अनेक राष्ट्रिया अंतर राष्ट्रिया संगोष्टियों का आयोजन किया है प्राकृत भाष्टा के विशय में हमारे संस्थान के द्वारा विगत तीस सालों से प्रती वर्ष ग्रिश्म अध्याइन शाला का आयोजन होता है देश एवं विदेश से अनेक जिग्यां सु प्राकृत भाष्टा सिखने के लिए यहां आते हैं पूरे एक महीने तक प्राकृत भाष्टा का अध्याइन करते हैं आज पुरे देश में प्राकृत भाषा के लिए जो जागुरुती आई है उसमें हमारे संस्तान का विशेश योगदान है। प्रती वर्ष दस दिवस की कार्योजाला का आयोजन होता है। आज इस कारेक्रम में उपस्तित सभी शुता शुताओं का विद्वजनों का गुरुजनों का मैं स्वागत करता हूँ और आज के विद्वान वक्ता के परिच्चाई के लिए अमारे संस्तान के निदेशक प्रोफिसर गयाचरण त्रिपाथीची को मैं अमंत्रित करता हूँ प्रवर्तन के लिए हम अपने उपाध्यक्ष महोदेर प्रफेसर जेते निरवारिशा के आभारी हैं मुझको भार दिया गया है कि मैं प्रफेसर मिद्वेश चत्रवेदी के विशे में कुछ दो शब्द कहूं आप सबों जो विद्वान हमारे साथ में जुड़े हुए हैं उनको ये बताने के आवरिशक्ता मैं समझता हूँ नहीं है कि संसार में भारतिय संस्कृति को छोड़कर अन्य कोई संस्कृति और अन्य कोई विद्वत परंपरा ऐसी नहीं है जिसने भाषा के तत्तों का इतना सूख्ष्म चिंतन किया हो और ये चिंतन रिगवेद से ही प्रारण हो जाता है रिगवेद में ही हमको वाक्षुः के दर्शन होते हैं जिसने वाक्ष की माता का बहुत विस्तार से उलेख किया गया है इसमें वाक्त स्वताह उत्म पुरुष में अपनी महिमा का वर्णन करती है। इसके अत्रिक्त भी अनेग स्थानों पर वाक्त की और वाक्त के स्वरूप की व्याक्षा की गई है। और विशेश रूप से आप देखेंगे कि प्रथम मंदल का जो बहुत प्रफिद सूप्त है, जिसको लोग अस्यवामी असूप्त नाम से जानते हैं, उसमें भी भाषा के संबन्द में, भाषा तत्व के संबन्द में बहुत गंभीर चंतन हमको प्राक्त होता है। तो वस्तुताब भाषा किस तरह से निर्मिद कुई, इस तरह से शब्दों का निर्मान होता है। क्या उनके प्रत्तेक शब्द के मूल में क्या अवधारना होती है, बेसिक कॉंसेप जिसे कह सकते हैं, मूल अवधारना क्या होती है, जिसको उन्होंने धादू की संग्या दी है और कैसे फिर उसमें उफसर्ग और प्रक्यलक्तर के शब्दों का निर्माण होता है प्रकार सिप्पूर्ड व्याकरण का जो एक धांचा तैयार होता है उसके उपर बहुत विस्तार सिप्रकाश्टा लगया लेकिन उसके बाद भी वस्तुता भाषा के इस्तर कितने होते हैं केवल क्या हम जो बोलते हैं वही इस्तर है या जो चिंतन है वह इस्तर है या मन भी मन में कुछ कहने लगें लेकिन उचारन दकरें वह एक इस्तर है हत्वा एक ऐसा इस्तर है जिसके विश्य में हम लोगों को भांधी नहीं कि वो इस्तर है और क्या एक ऐसा इस्तर भी है कि जो भाषा से परे है में सारे उसके इस्तरों की चिंताओं निकी है और भाषा दर्शन इन सब कर प्रकाश डालता है भाषा दर्शन का सर्वोत कृष्ट ग्रंत हमारी संस्कृटि ने जो हम को दिया है हमारी विद्वानों ने वो वाग के पदी है भरती हरिका जो इसा की प्रारंविक लगभग चार शताब्दियों या छठी शताब्दी पृथम से लेकर के च्छटी शताब्दी तक विभिन विद्वानों ने उसका काल ने धारन किया है, मेरी दिश्टी से संभाउता चौधी शताब्दी उचित होगा उसका काल ने धारन करना, वैसे तो व्याकरण दर्शन के उपर चिंतन नागेश्वर तक चलता रहा, नागोजी भर्त तक अठा वाक्यपदिये के जो इस समय देश में विशिष्ट विद्वान हैं, उनमें मूर्धन में स्थान रखते हैं हमारे तो पैसल मिठलेश चत्रवेदी जी और मिठलेश चत्रवेदी जी की वस्तुताहा जो उनका शोध परबंद है, वह भी इसी के उपर है, तो उन्होंने इस अपनी प्सटी की इसिस लिखी है और उनका ये सन 2001 में वर्तिसमुद्देश और वाक्यपदिये इस तरी के नाम से प्रकाशित भी हो चुका है, प्रफेसर मिठलेश चत्रवेदी लगबग चार वर्षों तक दिल्ली विश्विद्वाले में संस्कृत के विभागा ध्यक् 2010-2013 तक और उसके पहले लगबग तीस वर्षों तक अथाथ 1977 से लेकर के मार्च 2006 तक उन्हों ने व्याख्याता और रीडर के रूप में वहीं दिल्ली विश्विद्विद्याले में अध्यापन कारे किया है इसके साथ ही उस समय भी और अपने अवकाश प्राक्ति के बाद भी वे विभिन विश्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद लाल भादु शास्त्री राश्ट्रिये संस्कित विद्या, इत्याद इत्याद इत्यादी संस्थाओं से जुड़े हुए हैं और उनमें भी अपना एक प्रकार से अपने सलाख परामर्शिक के रूप में और शैक्षिक योगदान आप देते रहते हैं इनकी उच्चतर शिक्षा दिल्ली विश्विद्याले से हुई है हिंदू कॉलेज से उन्होंने संस्कित के शैमें इसनाता के उनम इसनाता को उत्तर उपादी प्रक्ति है और जैसा कि मै इनके ग्रंथ कई हैं अपने गुर्देव अवनींद्र कुमार जी के उपर उनका इन्होंने पेली सिटेशन वॉल्यूम अभिनदन ग्रंथ भी निकाला है आवनी श्रीव के नाम से और विशेश योगदान उनका है वह भरती हर लैंग्विज थॉट एंड रियालिटी जो 2009 में प्रकाशित हुआ उस समय जो दिली में भारती विद्या के बहुत प्रसिद्ध प्रकाशक हैं वो दिलाल बना सिदास उनके द्वारा प्रायोजित आई-आई-सी-ार में एक अच्छा एक विद्वानों को बुला करके एक बोश्ठी हुई थी बहर पहरी के ऊपर और उ इसके पेपर्स जो है वो इसमें प्रकाशित हुए हैं इसके अतरिक्त इस विशे से व्याकरन दर्शन से सम्मंदित अने ग्रंतों का उनोंने अंग्रेजी से हिंदी में भियन्वाद किया है विशे शूप से प्रसेद्ध विद्वान गौरीनाथ शास्त्री की करती फिलोस शी शक्त से और उसे द्धान तो कौमदी का तीन भागों में जो अंग्रेज अनवाद प्रकूसर का शीराम जी के दुबार रखिया गया है उसका उनोंने हिंदी अनवाद किया अविनों गुप्त पंदित राज जगनाथ और काविनाटक संग्रा इस परकार से साहित्य में भी उनकी विस्टिकार सिगती है और अब उनकी एक जो हाल में प्रकाशित प्रदियां हैं वो विशत्नवनीत और वाक्य पदी विमर्ष विशेश हूँ से ब्रह्मकांड कारिकां उपर प्रकाशी के वयाकरों का मंतव है वहम बड़े प्रसंद हैं कि वाक्य पदी है कि इत से प्रात्मा करेंगे उसे में रोद करते हैं तो प्रपया अपने विचारों से हम पो लाभन वित करें और व्याकरन दर्शन में कुछ हम लोगों का दी चंचु परवेश कराएं ओम यस्मिन सम्मुखतं प्रयाति रुचिरं कोप्यंत रुज्रिंभते नेदियान महिमा मनस्य भिनवप उन्सप्रकाशात्मनह त्रिप्तिम्यत परवाम्तनोति विशयास्वादं बिनाशाश्वती धामानंद सुधामयोर जितवपुस्तत प्रातिभं सम्स्तुम्ह आदर प्रफसर जितेनर भाई यहां उपस्थित सभी मित्रगण सहयोगीगण और अन्य उपस्थित श्रोतागण प्रफसर ट्रिपाठी जी को मैंने प्रारम में कहा था कारेक्रम के प्रारम होने से पहले ही मैंने उनको कहा था कि आप जरा परिचे संग्षेप में दीजिएगा लेकिन उनका जो स्नेह है उसनेह ने उन्हें संग्षेप में बोलने नहीं दिया तो खेर मैं यहां भरत्रिहरी के दर्शन पर एक सामान्य परिचे देते हुए तरक और आगम के विशे में जो उनके विचार हैं उस पर थोड़ी चर्चा इसमें अपने प्रस्तुती में करूंगा उससे पहले मैं एक प्राथमिक सूचना के लिए यह बतला दूँ कि भरत्रिहरी के मुख्य रूप से जो दार्शनिक और शास्त्री शित्र में जो उनके कारे हैं वो हैं वाक्यपदी है जिसमें तीन कांड़ है प्रत्रम कांड ब्रहम कांड कहलाता है जूतिय कांड वाक्य कांड कहलाता है और त््रितिय कांड पद करना कि गया यह जो ब्रह्मकांड है उसको आगम समुच्छे के लाम से भी जाना जाता है वाक्यपदी के इसके प्रत्थम और दृतिय कांड पर उनकी वृत्ती भी उपलब्ध होती है इसके अलावा महाभाष्य पर उनकी महाभाष्य टीका है उसको दीपिका भी कह देते हैं लेकिन परकेसर अशोक अग्लुचकर जाने माने विद्धवान है वाग्भा भरत्रियोग के और उनका कहना ये है कि बरत्रियोग के समय में इस के रूपकात्मक नामों का प्रचलन नहीं था इसलिए इसका नाम महाभाश्य दीपिका के अस्थान पर महाभाश्य टीका ही होना चाहिए और जो हमारे जो अलग-अलग आचारे हैं जिन्होंने इसकी चर्चा की है बाद में तु भरतिहरी का उलेख टीका कार के रूप में कर पर व्रिशब देव की पद्धति या स्फुटाक्षरा टीका है मैं यह सारे नामों का परिचे इसलिए दे रहा हूं कि मैं इसकी चर्चा थोड़ा सा अपने प्रस्तुति में करूंगा जुतिये कांड़ पर पुर्णिराज की टीका कही जाती है अलंकि इसके बारे में प् पुर्णिराज की नहीं है बलकि हेलाराज की टीका का एक संग्षिप्त रूप अंतरण है लेकिन अभी तक यह पुर्णिराज के नाम से ही प्रश्लित है इसलिए हमें पुर्णिराज का ही उल्लेख यहां खरूंगा जिसका नाम है वाक्यवदिये प्रकाश और तृतिये क इलाराज की टीका का नाम है प्रकेण प्रकाश पाक्यबदी का संपाधन उन्निस्मी शताबदी के अंत में वारण असी से प्रारम हुआ काशी संस्क्रिस में वो प्रकाशित हुआ था उसके बाद पंडिचारोदेव शास्त्री ने प्रसम कांड का संपाधन किया और जृतिय संपादन है और समस्त टीकाओं के साथ वो है प्रफसर के ए सुब्रमणिया यह इसके अलावा विलेम राउ की का एक संस्क्रण है जो काफी प्रामानिक माना जाता है और पंडित रगुनाच शर्मा की अंबाकर्टी टीका है जो वारण से या संस्कृत विश्य विद्याले से जिसका बाद में नाम हुआ तो वहां से प्रकाशित हुई है इसके अलावा एक वी अस अभ्यंकर और लिमये तो अभ्यंकर लिमये का एक पूना से प्रकाशित संस्क्रण है और इस संस्क्रण की एक बड़ी विश्यश्टा यह है कि भर्तिहरी को जिन विद्वानों ने तो नहीं कह सकते लेकिन प्रायह मैं समझता हूं कम से कम असी प्रतिशत से अधिक जो विद्वान है उनके उद्धरण उन्होंने संग्षिप्त जो उसके अंश है उनके साथ उन्होंने दिये बहुत से ऐसे विशियों पर चर्चा करते हैं जैसे हमारे भाशागत व्यवार कैसे संभव होते हैं शूटा किसी वाकिको कैसे समझता है शब्द का स्वरूप क्या है शब्द अपने अर्थ को किस प्रकार से अभिव्यक्त करता है शब्द और उसके अर्थ के बीच क्या संबंध है शब्द जिसका कथन करता है वो क्या केवल मानसिक सत्ता है या बाहिय सत्ता भी है क्या शब्द में सत्य को पूर्णता हव्यक्त करने की सामर्थ ये है वाक्ष क्या है वाक्ष के एक स्वतंत्र सत्ता है या केवल वढ़नों का समू है इस प्रकार के अनेक प्रश्णों पर भरत्विहरी ने व्यापक चिंदन किया है और इस विशे में उनका योगदान एकदम अद्वितिये है इसलिए वयाकरणों ने तो उनको अपने मत की स्थापना के लिए प्रमान सुरुग उद्धित किया ही है इसके अलावा अनेक दाश ने बहुत दार्शनिकों ने और नयाईकों और मीमान सकों ने विदानतियों ने भी उनकी चर्चा बहुत विस्तार से की है चाहे अपने समर्थन में हो या उनकी आलोशना के लिए हो प्रत्विहरी के सरवादिक चर्चित सिद्धान्त शब्द ब्रह्मवाद और यदि कहीं पृति में उन्हाने शब्द ब्रहुपद का प्रयोग किया भी है तो प्रायह कि शब्द ब्रह्मव पद एक वेद के लिए प्र swarm हूआ है लेकिन उन्हाने ब्रभ्मकों शब्द शुरूप कहा है अपनी पहली ही कारिका में अनाधी निधनःनम ब्रम तो शबातत्न जब वो कहते हैं, तो इसका अर्थ है कि वो ब्रह्म को शब्द स्वरूप मानते हैं और इसलिए उनके दर्षन को शब्द ब्रह्मवाद या शब्दाद ग्राइथ्वाद के नाम से अभःत किया जाता है भरतियरी के दर्शन में परम्तत्त्त अर्थात ब्रह्म्य शब्द स्वरूप है, विकारों में प्रायह प्रक्रिति का अनुगम देखा जाता है, सुवण से बने पदार्थों की प्रक्रिति सुवण है और मिट्टी से बने पदार्थों की प्रक्रिति मिट्टी है, कारे में क परदार्थ के विशे publi में हमारे ज्ञान में शब्द की रहती गट गट अर्भ सती ने ताजात्म होता है तो फेइ। शब्द से केवल शब्द का ही बौध होता अअ and update का बोध नहीं का किवल शब्द प्रत्येग विकार शब्द के द्वारा ग्राहिये है और किसी ना किसी शब्द का ग्रहन कराने वाला भी है। इसलिए उनका जो मूल कारण है भरब्रम्म उसको शब्द तत्व कहा गया है। हमारे सभी व्यवहार सभी क्रियाएं शब्दवारा संभव होते हैं यह घट है यह पट है इस प्रकार के पदार्थ घट वेद शब्द के माध्यम से ही संभव होते वाग की महत्ता को दिखलाते हुए भर्सिहरी कि दर्शन भेद से जगत को जिस रूप में भी देखें चहे बाहिये जगत की वस्तुसत्ता हो या वह मात्र बुद्धी की रचना हो उसकी हमारी समझ भाशा से ही निर्धारिद होती है दूसरी तरफ अत्यंत असत पदार्थ जैसे शश्रिंग करगोश के सींग आकाश है इसलिए भाश्री ने कहा है अत्यंतम अतथा भूते निमित्ते शुत्यु पाश्रयात दिश्यते लात चक्रादू वस्त्वाकार निरूपना भाश्री के दर्शन की ये तत्व मीमान सा इस माइने में विलक्षण है कि उन्होंने परब परम तत्व को शब्द सुरूब क और इसलिए उनके मत की आलोचना भी पर्याप्त हुई है नईया एक मीमान ज heck जैन और बहुत दर्शनिकों ने उनके मत की आलोचना की रूसरे ओर ऐसे दर्शन भी हैं जहां उनकी प्रारंभिक आलोचना के बाद भी उनका उल्लेख बहुत आदर के साथ किया गया है शंकर स्पोटवाद और सब्दक्रम्हद की प्रियाप्त आलोचना करते हैं लेकिन चित्विड्य के टीका कर प्रत्य कै आज सौमानंद नाच सो उनッकि बहुत का कि आालोचना कि लेकिन सो माननन्द के शिष्य उत्पल्देव और उत्पल्देव के प्रशिश्चिप अभिनव गुप्त भरत्रिहरी से यत्रतत्र असाहमत होते हुए भी उनका उलेख अत्कंत सम्मान के साथ करते हैं उत्पल्देव उन्हें विद्वत भरत्रिहरी कहते हैं अभिनव गुप्त अपनी ग्रंथों में कम से चालीस बार भर्तिहरी की कारिकाओं और वृत्ति के अंशों को उद्धित करते हैं। अधिकान शावसरों पर वे उनके लिए आदर सूचक विशेशन तत्रभवान का प्रयोग करते हैं। और एक स्थल पर तो यदाहुर भर्तिहरी पादाहा। यह कहकर भी वे भर्तिहरी को उद्धित करते हैं। प्रत्यक्षो या अनुमान शब्द के बिना वह हमारी पकड़ में नहीं आ सकता। इस बात को वे अनुभव से प्रमानित करते हैं। जो भी ज्ञान हमारे अनुभव में आता है, उसका शब्द के साथ तादात में प्रतीत होता है। इसलिए भर्तिहरी कहते हैं कि संसार में कोई ज्ञान नहीं है जो शब्द से न जुड़ा हुआ हो। समस्त ज्ञान शब्द में अनुविध सा भासित होता है। अनुविध में वक कहने का अतात पर यह है कि ज्ञान और शब्द अप्रिथक रूप में भासित होते हैं। इसलिए वाक्यपदी है कि संब्द समुद्देश का जो प्रथम कारिका है। उसकी टीका में हेला राज कहते हैं कि घट कहने पर शब्द, अर्थ और ज्ञान इन तीनों का ही मिश्रण होता है। ऐसा कहा जाता है कि नवजात शिशू का ज्ञान शब्द से असंबद है। क्योंकि उसे भाशा का ज्ञान नहीं है। किन्तु भर्त्रिहरी मानते हैं कि शिशु में भी संसकार के रूप में शब्द विद्यमान है। अन्यता वह प्रतंबार वर्णों के उच्छारण का प्रयास ही न करे। चौम्सक्त की निकाहा है कि मनुष्य में भाषा की सहजात सामर्थे है। भत्रिहरी के मत में यह सामर्थे उसे पूरु जन्म के संसकारों से प्राप्त हुई है। हेला राज कहते हैं कि शिशु भाषा का ग्रहन इसलिए कर पाता है क्योंकि उसमें जन्म से ही भाषा विद्यमान है। अभिनव गुप्त कहते हैं कि यदि आंतर विमर्ष ना हो तो व्रिद्व्यवहार को देखकर भी वालक को शक्तिक रह नहीं होगा। हम लोग यह प्रायह क्रंथों में माना गया है कि वालक जो है शब्द के अर्थ को कैसे समझता है। तो वो पहली बार शब्द को सुनता है तो उसे शब्द और अर्थ के संबंद का ग्यान नहीं है। जब वो सुनता है कि कोई व्यक्ति दूसरे से कहता है घड़ा लाओ और वो सामने घट-पदार्थ को देखता है। फिर जब घड़ा ले जाओ कहने पर घड़ा ले जाया जाता है तो वहाँ खाली भूमी को देखता है। लाओ सुनने पर घड़ा लाया गया और ले जाओ सुनने पर ले जाया गया। वहाँ घड़ा पद वही है और लाने और ले जाने की क्रिया अलग-अलग है। अगर बालक में विमर्ष न हो तो उसे ये ज्ञान कैसे होगा कि अमुक अर्थ अमुक पद का है और यदि विमर्ष है तो सूख में शब्द भावना उसमें नहित है इसलिए भर्त्रेहरी ने कहा है नाम और अर्थ की रूप में शब्द ब्रह्म से उद्भूत सष्टि प्रक्रिया के संदर्भ में भर्त्रेहरी वाक्ये तीन स्तरों की बात करते हैं कुछ का बृत्ती में कुछ कारिकां ऐसी हैं जिनमें इन तीन स्तरों का कुछ अधिक विश्टित विवरण दिया गया है इनमें पश्यंती ब्रह्म की वह अवस्था है जहां शब्द और अर्थ का विभाग नहीं है इसके अनेक भेद हैं किन्तु अपनी सरवोच अवस्था में यह स्वयम विश्वातीत चैतन्य है अर्थाच शब्द ब्रह्म ही है यह प्रकाशस स्वरूप है ऐसी जियोती है जो चंद्रमा की अम्रित कला की भाती कभी क्षीन नहीं होती इसमें क्रम का सरवता अभाव है और इसका दर्शन प्रात कर साधक मोक्ष का अधिकारी हो जाता है यह दश्टा है और यही नाम पश्यन्ती नाम के मूल में है अपनी समग्र दिश्टी के अनुरूप भरत्यरी पश्यन्ती से क्रमशह वैखरी की और बढ़ते है वे कहते हैं कि आंतरिक चैतन्य के भीतर जो सन्निवेशित है उसे श्रोता तक संप्रेशित करने के लिए वाक अभिव्यक्त होती है इस प्रकार अभिव्यक्त होने से पूरू अपने सूक्ष्म रूप में वह अर्थ के साथ अभिभक्त अवस्था में स्थित है और एक है व्रिशब्देव इस पर कहते हैं कि इस अवस्था में शब्द और अर्थ बुद्धित अत्व से अव्यत्रिक्त रूप में विध्यमान है इसे एक कहने का कारण यह है कि यह अर्थ से भी अभिन है और स्वतह भी इसमें अभेद है भत्रिहरी के मत में यह पश्यंति अवस्था ही है जिसे अन्यत्र वे अभिभागा और संग्रितक क्रमा कहते हैं अभिभागा तो पश्यंति सर्वतस संग्रितक क्रमा नाम की दिशा में पश्यंति की प्रथम अभिव्यक्ति मध्यमा है मध्यमा मानसिक स्तर की सत्ता है और एक प्रकार का बुद्धिगत समवाद है व्रिशब्द देव कहते हैं कि अमुक शब्द का उच्चारन करूंगा हम लोग जब बोलते हैं तो कई वाइब सोचते हैं कि यह इस बात को कहूंगा यह बात बोलूंगा तो इस प्रकार से द्वारा इसका परिग्रह होता है इसलिए यह क्रमयुक्त सी प्रतीत होती है यह बिशब्द देव का उधरन है यद्ध्य एक बुद्धि निश्ठत्वाद नास्तिक क्रमा तथा आपी व्यक्तया प्राणवृत्या तदानीम अपी अस्ति परिग्रह अस्याह वाइखरी व होती है तो उसे व्यक्तवढ़ना वाक कहा जाता है जब्द स्पश्ट उच्चारन वाले हो और व्याक्रण संवत संसकार से युक्त हो तो वह वैखरी का साधु शब्द कहा जाने वाला भेद है किन्तों यदि व्याकरण का संस्कार नहों या उचारण में अस्पश्टता हो तो वह अपभ्रंच वाक है वीना दुन्दुभी त्यादी के स्वर में वैखरी का श्लिष्ट अर्था अव्यक्ताक्षर रूप है कश्मीर शैवदर्शन के आचारे सोमानंद नाथ ने भत्रिह की आलोचना करते हुए कहा है कि वे पश्यंती को ही परमतत्व मानते हैं जबकि सोमानंद के अनुसार पश्यंती मात्र परमतत्व की ज्ञान शक्ति है जिसे वे सदाशिव रूप कहते हैं अथास्मागम ज्ञान शक्तिर या सदाशिव रूपता वयाकरण साधुनाम सीति विया करन साधु नाम शब्द का प्रयोख करते हैं ये वेचारे वंयाकरन इनको व्याकरन तो ब्याकरन तो करते नहीं है यह लो और डर्शन के खेतर में गुस्ने का प्रयास करते हैं ऐसा सोमानंदनात ने कहा है, सोमानंद के अनुसार वयाकरन पश्यंति से उच्चतर अवस्था की बात नहीं करता, उनका प्रशन है कि क्योंकि पश्यंति के मूल में जो द्रिश्थ हातु है, वह तो सकर्मक है, तो फिर पश्यंति का कर्म क्या है, पश्यंति किसको देखती है यदि पश्यंति घंटबडद आदी बाहिए बदार्थ को देखती है, तो विश सत्यसटे हैं या सत्य? उन्हस सत्य तो आप कहने ही सकते, क्योंकि आपके सिध्दान्त में वेवर्त रूप हैं. यदि पश्यंति असत्य बदार्थों का दर्शन करती है तो फिर असत्य के साथ संबन्द होने के कारण यह भी असत्य है इसी प्रकार के आक्षेप करते हुए सुमनंद कहते हैं कि वाग्ट तो मात्र कर्मेंद्रिये है उसे आत्मा या ब्रह्म कहेंगे तो हाथ इत्यादी जि रूप ही है उन्होंने यह कहा है तस्मा चितिक्रिया रूपम अलब्ध वाक्षक्ति परिग्रहम नविद्यते चितिक्रिया का रूप जो है वो वाक्षक्ति के बिना नहीं है वाक्तत्व रूपम है वो चितिक्रिया रूपम इत्यन्ये डूसरा मत यह है कि वाक्तत्व है इसलिए भर्तिहरी पश्यंति को संगरतक्रम और स्वरूपज्योति कहते हैं स्वयम सोमानंद के शिश्य उत्पल देव त्रिक दर्शन में वाक को सर्वोच्च स्तर देते हैं वे इस प्रसंग में परावाक की स्वीकृति को आवश्यक मानते हैं एवं सूक्षमितरा अन्य का नाम नहीं लिया है लेकिन जो काश्मीर शाइव दर्शन के जो आचारे हैं वो कहते हैं कि परावाक जो है उसको सर्वोच्च वाक माना जाना चाहिए वे उत्पल देव से चिती से अभिन्न कहते हुए परम शिव का विमर्ष में स्वरूप कहते हैं प्रकाश और विमर् में श्वरूप है वह परावाक है उनकी हिसाव से इसलिए कहते हैं चिति प्र yaptमशात्मा परावाक सोधिता तन मेतन मुख्यम अश आष्वर्यम परमाथम नहें शुद्ध अहम् प्रत्यों मश कि भी वह बात करते हैं अहम् प्रत्यों मर्ष प्रकाश आतमा भी वाग्वप अहम प्रत्यवमश्ट जो है प्रकाश आत्मा उसको उन्होंने वागवपु कहा है उत्पल देव ने ईश्वर प्रत्यविग्या कारिका में तो शुद्ध अहम प्रत्यवमश्ट की वाग रूपता दिखलाते हुए अभिनव कहते हैं कि श्रोत्र ग्राहिये शब्द से भिन एक और वाग है जो समविद के रूप में समाविष्ट है यह हमारे भीतर अवभासित होती है इसी संदर्भ में पुत्पल देव ने परम शिव को वागवपु कहा है अतह वाग को जो महत्तो भरतिहरी के दर्शन में प्राप्त है उसका स्पष्ट प्रभाव कश्मीर शैव दर्शन पर दिखलाई देता है परवर्ति वयाकरणों ने शिवाद्वइत दर्शन के आलोप में अपने सिध्धान्त में परिवर्तन करने का प्रयास किया है हेला राज पश्यंती और परा को एक ही मानते प्रतीत होते हैं वे कहते हैं कि संविद जो पश्यंती रूपा पर वाक शब्द ब्रह्ममयी इति ब्रह्मत अत्त्म शब्दाद पारामार्थिका नभिद्यते नागेश तो वाक के चतुर्धा विभाजन को ही मानते हैं महाभाश्य के पशानिक में पतंजली ने कहा है चत्वार शिंगा त्रय अस्यपादा ये उन्होंने वैदिक मंत्र उद चत्वार शिंगाणंज चत्वार प्दयतानी नामाख्या तोपसर्ग निपाथास्च negotiating बिके इस भाष्य पर अपने टिकां नागेश परापकी न्जय को भी पथ रहे हैं स्वाइम भर्त्रीहरी ने वृत्ती में पश्यंति के अन्एक भेदों की चर्चा की है वह कहते हैं कि पश्यंति का पर्म रूप लोक व्यवहार से परेखेarti SER वह बतलाते हैं कि कुछ लोगों के मत्मे शब्दपूर्व योग से साधक पश्यंति को ही प्राप्त करता है शब्द पूर्वेण योगे न अधिका महां इत्यादी तू इस प्रसंग में ये अवधेया है कि वाक्यबदिये के तद्वारम पवर्गस्या इसकारिका की वृत्ति और उस पर विशवदेव की पध्धति के अनुसार पश्यंति स्वयम शब्द ब्रह्म नहीं बलकि एकित्यदी योग की भावना के अभ्यास से साधक पराप्रक्रिति को प्राप्त होता है इसमें समस्त विकार शांत हो चुके हैं सो अव्यतकी नाम अधिगम्य वागविकार नाम प्रक्रिति म् प्रतिभाहाम अनुपरएति तो पहले जो सादक है वो प्रतिभा तक पहुंचता है फिर पराप्रकृति को प्राप्त होता है अब यहां पर व्रिशब्देव अपनी टीका में कहते हैं कि इस प्रकार से वाग विकार को प्रतिभा में उपसंगरित करते हैं ॉन उस प्रतिभा को भी परभ्रम्घ में उपसंग्रित करते हैं इसलिए व्रिशब्द देव का यह कहना है कि यह जो वागविकारों का उपसंगार जो प्रतिभा में होता है और प्रतिभा का उपसंगार ब्रह्म में होता है तो इसकार्थ यह हुआ कि प्रतिभा प्रश्यंति है और प्रश्यंति जो है वो ब्रह्म से कि ब्रह्म का जहां पर एक जहां उसका इवल्यूशन होता है जहां उसका विकास होता है उस विकास में प्रथम स्थिति जो है वो पश्चनती है अगर इस मत को व्याकरण का मत मानें तो त्रिकदर्शन से इसका अंतर यह है कि त्रिकदर्शन में परापरम शिव की शक्ति है जबकि व्रिशव देव के मत में पराप्रक्रिती स्वयम ब्रह्म ही है, यद्देपी शिव और शक्ती में अभेद है, फिर भी तार्किक विश्लेशन की दिश्टी से उनकी चर्चा अलग-अलग की गई है। शब्द से थोड़ा सा चर्चा में यहां स्पोर्ट सिध्धान्त की करूंगा, शब्द से अर्थबोध की व्याख्या के लिए वयाकरणों ने स्पोर्ट सिध्धान्त को उपस्थापित किया है, वयाकरणों का स्पोर्ट सिध्धान्त काफी पचलित है, और इसकी आलोचना हुई है लेकिन आधुनिक यूग में इसका इसकी प्रशंसा भी काफी की गई है स्पोर्ट सिद्धान्त के अनसार अर्थ को अभिव्यक्त करने वाले शब्द मात्र वर्ण संगात नहीं प्रायह यह कहा है कि वाक्य की प्राथ मिक्ता है वाक्य पहले है और उसमें से फिर पदों काichen हुआ है है टू इसलिए बुझी में वे केवल मात्र उसके उसको अभिव्यक्त करने के लिए ध्वनिया मात्र हैं इसलिए उनका ये कहना है कि बुद्धी में जितने भी शब्द हैं, वो सब एक एकाई के रूप में स्थित हैं, कुमारिल के मत में पूर्व पूर्व वर्णों के संसकारों से युक्त अंतिम वर्ण अर्थ को अभिव्यक्त करता है, बंडन मिश्ण ने स्पोर्ट सिधी में इसमत की आलोचना किये, सर्वदर्शन संग्रह में दिये गए निर्वचन के उनसाथ, स्पोर्ट वह है जो वर्णों द्वारा अभिव्यक्त होता है और अभिव्यक्त होने पर जो अर्थ को अभिव्यक्त करता है, इस प्रकार से भर् तो बुद्धिस्त शब्द जो है जो बुद्धी में स्थित एक हिकाई के रूप में अखंड शब्द है वह उचरित ध्वनियों का कारण भूत है अनिता एक प्रश्न ये उठेगा कि ध्वनिया जो है वो तो उच्चारण के तुरंत बाद समाप्त हो जाती है उच्चरित प तुरंत बाद नश्ट हो जाती है तो उन्हें एक शब्द का रूप कौन देता है कुमारियल का कहना यह है कि वह अपने संसकार छोड़ती चलती है लेकिन संसकारों में भी वही क्रम रहेगा यह आवश्यक नहीं होता और इसलिए जब तक कोई शब्द नहो तब तक उसमें वह एकता कैसे होगी इसलिए भलतिहरी स्पोर्ट सिध्धान्त को मानते हैं और इस फोर्ट सिध्धान्त क्या है एक एकाई के रूप में अखंड रूप में अवधारित जो शब्द है वही भलतिहरी के मत में स्पोर्ट है इसलिए भलतिहरी जिसे उच्चरित ध्वनियों क कारण भूत बुद्धिस्त शब्द कहते हैं वही वय्याकरणों का स्पोट है अर्थ के संप्रेशन की सामर्थ्य बुद्धिस्त शब्द में ही है जो ध्वनियों को अपनी अभिव्यक्ति का माध्यम बनाता है इसलिए शब्द संबंधी विवेचन प्रारम करते हुए भरत् चलकर फिर वो कहते हैं कि यह दूनों एक ही सत्ता के दो पहलू है या फिर अलग-अलग हैं यह दो अलग-अलग मत हैं इससे पता चलता है कि भरत्यारी से पहले भी स्पोर्ट सिद्धान्त का प्रचलन रहा होगा भत्यरी की अवधारणा में शब्द एक अखंड समग्रता है जिसे ध्वनियों की अनेकता के द्वारा अभिव्यक्त किया जाता है वे शब्द और स्पोर्ट का प्रयोग परस पर विनियमिय शब्दों के रूप में करते हैं जिस से स्पष्ट है कि अर्थ संप्रेशन में समर्थ एक एकाई के रूप में अवधारित शब्द ही उनके मत में स्पोर्ट है बंडनमिश्र ने जो परिभाशा दी है बंडनमिश्र ने अपनी स्पोर्ट सिध्धी में भरत्यारी के स्पोर्ट सिध्धानत को एक तारकिक रूप देते हुए प्रस्तुत किया है उनके नुसाश शब्द वह है जो अर्थबोध को उत्पन करता है अर्थावसाय प्रसव निमित्तम शब्द इश्यते वस्तुत ही क्रम रहित रूप में श्रोता की बुद्धी में प्रविश्ट होकर अर्थ को अब्यक्ट करता है किन्तु अखंड और अक्रम शब्द अर्थ स्पोर्ट को अभिविक्ट करके ध्वनिया अर्थ के प्रत्यायन में निमित्त बनती है उल्निराज कईयट और नागेश के नुसार अर्थ का वाचक शब्द ही स्पोर्ट है मंदनमिश्र कुमारिल की आपत्ति है कि वर्ण अथवा ध्वा ध्वनिया पद एवं वाक्य से स पदर वाक्य अपने आप में ही स्पोर्ट है वे कहते हैं कि वर्णों के विज्ञान से उपर शब्द के विज्ञान की प्रतीति स्पष्ट रूप में होती है जिससे यह स्पष्ट है कि स्पोर्ट प्रत्यक्ष प्रतीति का विशह है इसलिए यह कहना उचित नहीं है कि यह जो चर्चा कर रहे थे प्रफसर जी सी त्रिपाथी जी जिस ग्रंत की जिसको मैंने एडिट किया है तो दो हजार तीन में कॉन्फरेंस हुई थी इंटरनेशनल सेमिनार अन भरतिहरी उसके जो प्रोसीडिंग्स हैं वो भरतिहरी लेंग्विज थौट एंड रियालिटी इस वाल्यूम में दोहजार नौ में प्रकाशित हुए और उसमें जाने माने नई आइक बड़े नई आइक हैं जो आजकल प्रोसर पी के मुखोपाध्या है उन्होंने ये कहा था कि भरतिहरी तो हमको को कोई फिलोसफी ओफ लेंग्विज देते ही नहीं है ज्याज दिये हैं उसको मैं कोट कर रहा हूं हावेवर फिलोसफी ओफ लेंग्विज इस हार्टली इंट्रस्टेड इंट्रेसिंग इस ओरिजिन बैक तो सम सुपर सेंसिबल मिस्टिक ट्रांस स्पैशो टेंपूरल रियलिट एंटिटी लाइक स्पोट की स्पोट जो है वो एक अत जो है यह कहना उचित नहीं है क्योंकि सांफ करते हैं कि हंको कैसे कि हम तहले क्रैंडिता स्पोट की कद शब्र्द का उच्चारण करते हैं या किसी भी दूसरे शब्द का या किसी वाक्य का उच्चारण करते हैं तो हमें यह अनुभूती होती है कि यह एक पद है या एक वाक्य है यह पिछलिवार एक संगोष्ठी में यह चर्चा मैंने की थी और उसमें अध्यक्ष थे प्रफ सरार्सी पंड सत्ता है तो इसका ग्रहन किस इंद्रिय से होता है तो हम साफ तोर पर मान सकते हैं कि जिस इंद्रिय से हम सुख दुख इत्यादी का ग्रहन करते हैं मन से या बुद्धी से उसी से इस बात का ग्रहन होता है कि यह एक पद है यह एक वाक्य है और यदि इस प्रकार का बोध हमको होता है कि यह एक पद है यह एक वाक्य है तो इसका अर्थ है कि वह स्पोर्ट जो है वह एक प्रत्यक्ष वेद्य सत्ता है पुल्नेराज स्पोर्ट के दो प्रकारों की बात करते हैं अभ्यंतर और भाईये सत्ता के रूप में इसे व्यक्तियत हुआ जाती दो रूपों में देखा जा सकता है जबकि अभ्यंतर सत्ता के रूप में यह चैतन्य रूप है शब्द और अर्थ उभयात्मक है और विद्यमान रस की भाती है अंड भाव में वापन्नो यक्रतु शब्द संग्यगह वित्तिस्तस्य क्रिया रूपा भागशो भजते क्रमम जिस प्रकार से शिशुमयूर अपने सभी अंगोर वर्णों के साथ उसमें अंडे में विद्यमान रस में वर्तमान है उसी प्रकार हम हमारे व्यभार में प्रयुक्त शब्द भी क्रम रहित होकर एक संभावना के रूप में हमारी बुद्धी में विलीन होता है किन्तु वहां सूक्ष्म क्रमभावना अवश्य है अपने अभ्यंतर सो रूप में यहां स्पोर्ट निश्क्रम भाशा तत्व है जहां शब्द ने अपनी वृति में एक स्थल पर कहा है कि यथा वाग देश भेदेन भिन्ना एक आविदे निबन्धनत्वम अव्यतिक क्रांता कि वाग जो है वो देश भेद से अलग-अलग होते हुए भी उसके स्वरूप में भेद हो सकता है लेकिन फिर भी उसका जो अभिदे है वह अलग-अलग देशों के भेद की कल्पना जो है उसकी कारण बनती है इस प्रकार से भाशा तो इस प्रकार से यह जो भाशा जो निश्क्रम भाशा तत्व है वो अभ्यंतर स्पोर्ट है जिसमें शब्द और अर्थ का विभाग नहीं है इसी लिए विभिन भाशा अनुवा भी नहीं होती हूं उनका हम अनुवाद नहीं कर सकते थे वक्ता में अभिव्यक्ति की इच्छा होने पर आंतरिक शब्द वृत्ति के प्रतिगुद्ध होने पर यह प्रतिलीन शब्द विभाग और क्रम को धारण करता है पूर्ण अभिव्यक्ति की स्थिती में शब्द क अभिव्यक्ति उच्चरित प्रद्वन्सी ध्वनियों के माध्यम से होती है महाँ भाष्य टीका में भी भत्यरी जो पतंजली का जो कथन है यह नो चारते न सासना लांगूल ककुद खुर विशाने नाम संपत्यों भवति सशब्द है कि जिसके उच्चारण से उस प्राणी का बोध होता है सासना लांगूल इत्यादी से युप्त जो प्राणी है उसका बोध होता है वही पास्तव में शब्द है तो उसी कथन पर टिकपणी करते हुए भत्यरी कहते हैं कि यह उद्धिस शब्द स्वरूप है जिससे अर्थ का बोध होता है वो कहते हैं कि योवाय मुच्चार्यते क्रमवान अवरह जो चारण होता है क्रमवान शब्द वह अवर शब्द है कि कश्चिद अन्यह अक्रम शब्दात्मा बुद्धिस्थो विगाहते उससे कोई भिन बुद्धी में शब्द है जो अक्रम रूप में विद्यमान है तस्माद अर्थप्रतिपत् है ध्वनियों का काम क्या है ध्वनियों का काम केवल माद्र शब्द क है स्वरूप का बूद करा देना है तो जो बनिया है वे च्वरूप निमंधन है बनिया है तो स्वरूप का बूद कराने के लिए हैं वे अपने स्वरूप का बूद कराकर उनका काम पूरा हो जाता है उसके बाद जो वुद्धिस्थ शब्द है वह अर्थ का बूद कराता है इसी लिए अलग-अलग एक ही कई बार होता है हम देखते हैं कि एक ही से वर्ण ह होते हुए भी जरा सा क्रम आप बदल दीजिए तू शब्द का अर्थ पूरा का पूरा वाक्य का अर्थ बदल जाता है एक चित्रकावी में इस प्रकार के हमको बहुत उदारन दिखलाए देते हैं तू एक छोटा सा उदारन में यहां दे रहा हूं हिंदी से एक रिशिकेश चतुर्वेजी थे आगरा में चित्रकावी लिखा करते थे और उन्होंने एक रामकृष्णायन नाम से एक कावी लिखा है उस रामकृष्णायन में एक तरफ से आप पढ़ें तो वो राम के लिए है और दूसरी ओर से वो पढ़ें तो कृष्ण के लिए है उसकी जो पहली बंगती है वो है रामा हरें कष्टाई तीवरधारा राम कष्टों की तीवरधारा का हरन करते हैं अगर उसको उल्टा इश्ट हमारा जो प्रिया है वह करें तो अलग-अलग इस प्रकार के बहुत दारन दिये गए हैं नदी दीन सरह रसह जरा राज इत्यादी इस प्रकार के अनेक दारन दिये गए हैं जहां करम बदल देने पर वर्ण वही रहते हैं लेकिन शब्द बदल जाता है और वहा है जो हमारी बुद्धी में इसलिए वह कहते हैं भृत्ययरी कहते हैं कि द्धनिएंद्वारा क्रम में उच्चरित शब्द जो है और शब्द है इसका कारें केवल अपने स्वरूप को व्यक्त करना है इसलिए वो सीधे अर्थ की प्रतीती नहीं करा सकता इसके बाद म अपने इस प्रस्तुति में भाषा की जो इकाई है भाषा की वाक्श को मानते हैं, और gli संअग्रश मुष्णे जो एकाई हैं उन्म कि अमसार grinding की वाक्श के पहले हैं और ब्हारण शांत्र stim भाषा को पदों में विभाजित करता है दों को प्रक्रिति क्रत्य की रूप में विभाजित गरता है लेकिन यी के वंकल पर्रिखकरण है और इसलिए 유 कॉर्फ के अचनग में को कहते हैं कि वाक्य में पर्वर्ति विश्यон गरिशंग nee जैसे पदमें प्रकृति और प्रत्य का विभाजित तुब वाक्य से पदों का जो अपोध्धार है वहाँ वाक्य के विशलेशन के लिए एक सुविधा जनक उपाय मात्र है अपने जो मत है उसके समर्थन में भत्रिहरी ने निरुक्त में उध्रित अउदुंबरायन और साथ ही वारताक्ष के मत का उलेख किया है निरुक्त में हमको एक पंक्ति मिलती है इंद्रिया नित्यम बचनम अउदुम्बरायन तत्र चतुष्ट्वम नूप पद्यते अउदुम्बरायन के अनसार शब्द इंद्रिया नित्य है और इसलिए उसमें चतुर विद्व वर्गी करण की धारणा उप्युक्त नहीं है अभी तक है जब तक वह वागिंद्रिया और श्रोत्रिंद्रिया में है उच्चारण के समय भी संपूर्ण वाक के इंद्रिया में एक साथ नहीं रहता इसलिए इसके चतुरुविद विभाजन की कल्पना असंगत है भर्तिहरी अउदुम्रायन का सरवता नवीन पदकेवल मात्र पोद्धार है इसलिए अउदुम्रायन और वार्ताक्ष ने पदों के चतुरुद्धा विभाजन को अस्त्विकार किया है वाक्यस्य बुद्धव नित्यत्वम अर्थयोगम चलो किकम दिष्ट्वा चतुष्ट्वम नास्तिति वार्ताक्ष अउदुम् इसकी बाद एक विशय है जिसको इतना समय मुझे लगता है काफी हो जाएगा इसलिए उसको विशय को छोड़ देना है कि शब्द जो है वो अवधारना को विक्त करते हैं किसी या सीधे वस्तुसत्ता को अभिक्त करते हैं नई आएकों का मानना यह है कि शब्द का और वस सत्ता को अभिव्यक्त करते हैं और इसलिए उनका मानना यह है कि बुद्धिस्त सत्ता जो है जिसे वह अउपचारी की सत्ता कहते हैं यपदेशे बदार्थाना मन्या सत्ता उपचारी की और जो बाहिय सत्ता है उसको वह बुख्या सत्ता कहते हैं तो उनका कहना यह है कि शब आजकल जो फर्क माना गया है मीनिंग और रेफरेंट उस फर्क को प्रत्रिहरी ने इस प्रकार से अभिव्यक्त किया है वाक्यबदिये के दुतिये कांड की समापन कारिकाओं में कहा गया है कि भत्रिहरी ने आगम में प्रतिपादित न्याय मार्गों अर्थात सत्य तक पहुचने के सिध्धानतों में नहित मार्गों का अभ्यास करके अपना दर्शन विकसित किया और तब इस आगम संग्रह की रचना हुई उसमें शब्द मिलते हैं हमको प्रणीतों गुरुनास्माकम न्याय प्रस्थानम आर्गांस्तान अभ्यस्य स्वंचे दर्शनम प्रणीतों गुरुनास्माकम आयमागम संग्रह तो यहां गुरू किसके लिए प्रयुक्त हुआ है पुर्णिराज के अनुसार अपने गुर द्वारा प्रणीत बतला रहे हैं जबकि अशोक अगलूचकर के अनुसार ये कारिकां बहत्यारी के किसी शिश्य की रचना है बाक्यबदी का प्रतम कांड जो ब्रह्म की चर्चा से प्रारम होता है ब्रह्म कांड भी कहलाता है और आगम समुच्चे या आगम कांड भी बहत् जो लिए यहां जो तात्परे है वह वया करणों के आगम से यहां तात्परे है आगम की परिभाशा में भरत्रिहरी उपदेश की अविच्छिन परंपरा को आगम कहते हैं जिसमें शुति और स्मृति समाविष्ट है हम बाद में कई बार देखते हैं कि जो अलग-अलग दर्शनों के जो आधार भूत प्रंथ हैं उनको आगम कहा गया है और वेदों के लि फर्क नहीं करते वो आगम और निगम इन दोनों में एक सामंजस्य उनकी ग्रंथ में दिखलाई देता है वे व्याकरण को स्मृति कहते हुए स्पष्ट करते हैं कि यह किसी व्यक्ति की मनमानी कल्पना नहीं है अपितू शिष्टों की अविच्छिन परंपरा को सुरक्ष रखने वाली रचना है तादुत्य ज्यान विश्या तैशा अवियाकरन स्मृति ही अविच्छे देन शिष्टानाम इदम स्मृति में निबंधनम उनके मत में आगम की प्रामानिक्ता तर्क के अधीन नहीं है अपितू उससे परे है चैतन्यमिव यश्चायम अविच्छे देने वर्टते आगमस तमुपासी नू हेतु वादे नबाध्यते वेद या शुति स्वतप्रमान है जबकि स्मृतियां वेद मूलक होने के कारण प्रमान है शुति अनादी अविच्छन और अकरत्रिक है जबकि स्मृति शिष्टों ज्वारा प्रत्यक काल में रची जात वाक्या दिभेदेन प्रतिकालम अन्यथा शुष्टाई रेव निबध्यते ये उनकी वृत्ती में कहा है और जिसकी जो कारिका है जिसकी वो है अनादिमभ्यवच्छिन नाम शुतिमाहुर अकरत्रिकाम शुष्टाई निबध्यमानातु नब्यवच्छिद्यते स्मृति इसलिए व्रिशब्देव ने भी आगम को परिभाशित करते हुए कहा है परतिहरी मात्र लिखित परंपरा में विश्वास नहीं रखते लोक में प्रसिद अलिखित परंपरा को भी वे महत्त दिते हैं यदि कभी ऐसी स्थिती उत्पन हो जाए कि विभिन आचारियों द्वारा रचित आगम ग्रंथ लुप्त हो जाए और नए ग्रंथों का निर्माण नहो तो उस अंतराल में भी धर्म के नियम लोक परंपरा की स्मृति में सुरक्षित रहते हैं इसका अर्थ यह हुआ कि अपाउरुशिय वेद में धर्म के कुछ शाश्वत सिद्धान्त प्रतिपादित हैं जिनका लोग कभी नहीं होता शिष्ट जन अपनी अपनी परंपरा और शाखा संप्रदाय के अनुसार जो आचरन करते हैं उसमें वह परंपरा सुरक्षित रहती है यही नहीं अविच्छिन शिष्ट परंपरा लोग स्मृति में भी सुरक्षित रहती है शिष्ट जनों के सिद्धान्तों में परस पर भिन्नता होने पर भी कुछ आचरन सरवजन सीक्रित हैं और लोग परंपरा से चले आ रहे हैं इस प्रकाल लोग प्रसिद्धी भी आगम के ज्ञान में सहायक है धर्मस्य चाब व्यवच्चिन नहा पंथानो ये व्यवस्थिता हा नितान लोग प्रसिद्धत्वात कश्चित तरकेण बाधते इसल इदम पुण्यम इदम पापम इत्तिय तस्मिन पदद्वये आचंडालम मनुश्याना मलपम शास्त्र प्रयोजनम शास्त्तो केवल मत्र उस परंपरा का निबंधन है रिकॉर्ड है इसलिए भत्रिहरी अनुमान की अपरियाप्तता का निर्देश करते हुए आगम के प्रा अगलग धंग से देखता है एक अस्मिन अभी दुष्येड थे दर्शनम विद्यते प्रिथक कालांतरेन चैकोपी तंपश्यत्यन्यथा पुना दूसरे कार्ण में 136 कारिका है व्यक्तियों के पूर्वाग्रहों के कारण पदार्थों को देखने की उनकी दिश्टियों मे अंतर दिखलाई देता है अनेक बार प्रत्यक्ष को देखने की दिश्टि भी बदल जाती सामानी विक्ति को आकाश तल से युक्त दिखलाई देता है और जुगनु अगनी जैसा दिखलाई देता है किन्तु न तो आकाश में तल है नहीं जुगनु में नहीं जुगनु अ प्रत्यक्ष पर भी विद्वान को युक्ति पूर्वक्त विचार करना चाहिए ऐसा प्रत्यक्ष्श मप्यर्थम क्विद्वान एक शेद युक्ति तह लौकिक विश्यों में, यदि तत्त्यका अग्यान संभव नहीं हैं, तो युक्ति और लोगुति प्रतिति के अधार पर निर्णाई करना चाहिए लेकिन अद्रिष्ट विश्यों में तर्क की कती नहीं है इसलिए उनमें शिष्ट परम्परा के अनुसार ही व्यभार किया जाता है जो व्यक्ति धर्म का साक्षाद दर्शन करने में असमर्थ है उसे वेद के निर्णाय में सहायता देने के कारण तर्क उसके नेत्र के समान है विभिन शुति वाक्टियों में संगती बैठाने के लिए हमें तर्क की आवश्यक्ता पड़ती है इसलिए ब्रह्मसूत्र भाष्य में शंकर भी कहते हैं कि शुति के कारण को बतलाने वाले उपनिशत वाक्टियों के अविरोधी अनुमान का हम निशेद नहीं करते सत्सुतु प्रमसूत्र इशांकर भाष्य में उनने कहा है ब्रमसूत्र एक दो पर सत्सुतु वेदान्त वाक्टियेशु जगताह जन्माधी कारण वादिशु तदर्थ ग्रहन दाढ्ध्याय अनुमानमपी वेदान्त वाक्या विरोधी प्रमानम भवन ननिवार्यते शुत्यविच सहायत्वेन तरकस्य अभ्यूपेतत्वात क्योंकि वह उन वाक्टियों के अर्थ के विशे में हमारी समझ को द्रिढ करता है इसलिए उसका निशेद शंकर भी जो पिछला व्याख्यान था उसमें यह चर्चा की गए थी उपक्त्रमो पसंगारो अभ्यासो पूर्वता फलम अर्थवादो पपत्तीच लिंगम तात्पर्यद निर्न ये तो मिमांसा दर्चन में कुछ और भी सिद्धान बतलाए गए हैं शुत्य लिंगवाक्य प्रक् बत्रेहरी ने एक जगे कहा है व्रित्ती में विधिर विधेयस तरकश्च वेदह और उस पर पद्धती टीका है व्रिशब्देव की वो कहते हैं तरकशब्द जो है उन्होंने मीमांसा के अर्थ में लिया है विधी ब्राम्मण के अर्थ में और विधेय मंत्र के अर्थ मे बत्रेरी ने इस संबंध में कुछ उदाहरण दिये हैं अनेक अवसरों पर शब्द द्वारा व्यक्त अर्थ की उपस्थिती होते हुए भी उस अर्थ की आवश्यक्ता नहीं होती पालिनी सूत्र कर्तुर इपसित तमम कर्म के अनुसार करता के इपसित तम की कर्म संग्या होती है यहां कर्तुह के एक वचन होने पर भी एकत्त की विवक्षा नहीं है इसलिए कर्तुह इपसित तमम एक करता हो या अनेक करता हो उन सभी के इपसित तम की कर्म संग्या हो जात जैसे घटम करोती या घटीम करोती है यह दोनों बीमार पड़ें तो इन्हें अमुक आउशथी देदेना इस पाक्य में ये दोनों में डिवचन की विवक्षा नहीं है विवचन अविवक्षित है उसका कोई विशेश सिग्निफिकेंस नहीं है इसलिए दोनों में से किसी ए सोम याग में सोम पात्रों का जो प्रयोग किया जाता है उसके लिए ग्रह का प्रयोग किया है तो ग्रह का सम्मार्जन करता है उनको साफ करता है यह एक विधी है यहां डुतिया एक वचन का प्रयोग है लेकिन प्रस्तुत्रसंग में एक वचन का कोई विशेश शर्थ नहीं जितने भी ग्रह यग्य में प्रयुक्त होते हैं उन सभी के सम्मार्जन का विधान इस वाक्य द्वारा किया गया है ग्रहों का विधान पहले ही ग्रहे इर जुहोती द्वारा हो चुका है इसलिए ग्रहम सम्माश्टी में एकत्तो उद्धिष्ट नहीं है ग्रहम आत्र उद् त्यादी प्राणियों से नहीं बचाना है। यहां कवगा उन सभी प्राणियों का उपलक्षन है जो दही को हानी पहुँचा सकते हैं। कभी-कभी किसी लिंग के आधार पर किसी संकेत के आधार पर भी वाक्यार्थ का निश्चे किया जाता है। यग्य में किसी स्नेह द्रव्य से मिश्रित शर्करा को रखने का विधान किया गया है। अक्ताहा शर्करा उपदधाती। मिश्रण के लिए स्नेहन पदार्तों में तेल भी हो सकता है और घी भी। इस वाक्य के समीप तेजो वई घृतम ये वाक्य पढ़ा गया है। यदि यह तर्क वेद विरुद्ध ना हो तो इसे वाइदिक वाक्यों के सहकारी के रूप के ग्रहन किया जाता है। इसलिए भरत्रिहरी स्पष्ट करते हैं कि तर्क वहीं तक स्विकारी है जहां तक वह अपने शास्त्र का बाधक नहीं है। जो तर्क आगम का विरुद्धी नहीं है वह शास्त्र के अर्थ का निर्णे करने में हमारा सहाय थे। वेद शास्त्रा विरुद्धी चे तर्कष चक्षुरपश्यदाम रूप मात्ता धिवाक्यार्थ के वला नावतिष्ट थे। जिस परंपरा का हम अनुसरन कर रहे हैं उसी के मूल का उच्छेद करने वाला तर्क स्विकारे नहीं हो सकता। आगम रहे तर्क से चलने वाला व्यक्ति भत्रिहरी के मत में प्रत्यवाय से युक्त होता है क्योंकि ऐसा तर्क आगम का विरोधी होने के कारण केवल शुष्क तर्क है और शुष्क तर्क की चर्चा आचारे शंकर ने अपने शांकर भाश्य में उन्होंने भी की है तो व परत्रिहरी कहते हैं कि भिन्दविन परावंपराओं के ज्ञान से बुद्धी विवेक को प्राप्त करती है किन्तु प्राचीन आगमों के ज्ञान के बिना के वल मात्र मनमानी कल्पनाएं करने वाले लोग विद्या को प्राप्त नहीं कर सकते प्रग्याविवेकम लभते बिन्नाई रागम दर्शनदी कियद्वाशक्यमुन्नेतुम् स्वतर्कमनुमधावता तत्त दुत्रेक्षिमानानाम पुराणाई रागमेर विना अनुपासित वृद्धानाम विद्ध्यानाति प्रसीधती धन्यवाद। बहुत धन्यवाद इस अत्यन्त विद्ध्वत्तापूर्ण भार्शन के लिए अधरनी स्रीमित्रेक्ष चत्रवेदी जी बहुत ही घंभीर भार्शन था और बहुत ध्यान से जिन्नोंने सुना होगा पूर्ण सार्वसावनी लोगोंने ग्राण किया होगा मैं समझता हूँ क्योंकि वो इतना अधिक वैद्व श्रीपूर्ण था कि उसके लिए पहले पूर्व पीछी का भी काफी विद्ध्वत्ता पूर्ण इस विशाई की पूर्व पीछी का भी अपेक्षित आवश्यक्ति तो अब हम अपने पुपाध्यक्ष महोदय श्री जीतेंद्र कि वो प्रश्णों को आमंतित करें प्रश्ण अथ्वा अथ्वा यदि कोई शंकाएं हो इसी को तो वो वो क्योंकि इस प्रकार के वक्ता तो रोज मिलते नहीं है इसलिए वो अपने शंकाओं का समाधान अच प्रफिसर्शार चत्रवेदी के कर सकते हैं मैंने इस में मुखे रूप से मेरी इच्छा थी कि मैं स्पॉर्ट सथ्धंट को थोड़ा सा सपष्ट कर दूं केंको इसके बारे में काफी सारे Hoїt तो इसलिए मेरा प्रयास कि रहा कि स्पोर्ट से धन्त को इस पष्ट कर दिया जाए और मुझे यहां दीप्ती जी भी दिखलाई पड़ दिया है, मैं आपके माध्यम से उन्हें नमस्कार कहना चाहतू हूँ अपकुछ कहना चाहेंगे आज के व्यक्ष्यान पर एक बहुत ही है नहीं कर तो हमारे अच्जरिद का एक बहुत ही मात्वपौनकरन पर और और उसके भर्षाख्या दर्षन पर बहुत्र विद्वत्थापॉर्णlor गय tadi इस पर आपके विशेश टिपणी हमें लागानवीत कर सकते हैं. हाँ, वो सकते अधिक योग हैं इस विशेश पर टिपणी करने के लिए मैं समझता हूँ. जीतु भाई का आदेश है, इसलिए बोलना जरूरी है. वैसे इतने विद्वत्ता पूर्णे प्रस्तुती के बाद कुछ बोलना संभावता है बहुत आवश्यक भी नहीं होता है और बहुत उपयोगी भी नहीं होता है लेकिन जीतु भाई का आदेश अनुलनंगनी यह है. मिधिलेश जी ने वाक्यपदिये पर अत्यंत गहन अध्ययन किया है और मेरा ख्याल है कि जीवन भर उन्होंने इस विशे पर साधना की है. इसलिए जो विशे उनको अत्यंत सरल प्रतीत होते हैं वो भी हमारे जैसे जिग्यासुओं को कभी कभी कठिन प्रतीत होने लगते हैं. तो मैं टिपणी तो कुछ विशेश करना नहीं चाहूंगी क्योंकि टिपणी करने लगूंगी तो वो एक व्याख्या नहीं हो जाएगा. एक जिग्यासा है मेरी मिथिलेश जी आपसे. अनुवाद के संदर्भ में जो आपने कहा कि बाउधिक अवधारणा जो होती है वह भाशिक अवधारणा से भिन्न है इसलिए उसको अनुवाद किया जा सकता है. तो उस बाउधिक अवधारणा का क्या स्वरूप आप मानते हैं या यदि वाक्यपदिये में कहीं दिया हो जो कि मुझे मिला नहीं है इसलिए मेरी शंका का समाधान हो जाएगा. अगर वो संदर्भ आप मुझे बता सकें कि स्फोटात्मक भाशा मेरी दृष्टी में यह स्फोटात्मक भाशा ही बाउधिक भाशा है और उस बाउधिक भाशा से प्रेरित होकर के उच्चरित भाशा प्रवर्त होती है. तो क्या यह मानना उचित नहीं होगा कि जो स्फोटात्मक भाशा है वह भाशा भी प्रति भाशा भिन्न होती है क्योंकि अगर उसको हम एक रूप मान लेंगे तो फिर भाशाओं में भेद का आधार क्या होगा? इसलिए दो चीज़ों पर शंका समाधान अपेक्षित है. पहली चीज़ कि भाशाओं में भेद का आधार क्या है? अगर स्फोटात्मक शब्द एक रूप है तो और अगर अलग-अलग रूप है तो जिसे आपने बाउधिक भाशा कहा, उसका क्या स्वरूप है? जी. मैं थोड़ा सा ये स्पष्ट कर दूँ कि स्पोटात्मक जो भाशा है, स्पोट की जो चर्चा की है, वो पुर्णिराज ने दो प्रकार से की है. एक जगे पर वो ये कहते हैं कि वो स्थिती जहां शब्द और अर्थ का अभी विभाजन नहीं हुआ है. तो वहां अभ पाईयस पोट है, उस बाईयस पोट के स्थर पर हम देखते हैं कि अलग-अलग ध्वनिक्रम होता है, कोई उसे गव कहता है, कोई गाय कहता है, कोई काउ कहता है, और दूसरे और बहुत सारे शब्द हो सकते हैं, जिनकी जानकारी मुझे नहीं है. तो ये लेकिन वो जितनी भी स्वरूप हैं, उन स्वरूप में भेद होते हुए भी, वो मध्यमा का अस्तर है, लेकिन उसमें भेद होते हुए भी उससे पीछे भी एक स्थिती है, जो पश्यंती की स्थिती है, और इसलिए बहुत से विद्वान स्पोट को पश्यंती स्वरूप भी मानते हैं, मतिल सब्सक्राइब कर रहा है ऑफाऊंट्राइदार ने इसчас विरित रहाहँ रिति को अपनी ही रचना है इसा कि थोड़ा उसमें अभी मतभेद भी है लेकिन वो कहते हैं यथा वाग देश भेदेन भिन्ना सत्यपिस्वरूप भेदे एका भी दे निमंधनत्वम अव्यतिक क्रांता सही विचे देशादि भेद प्रकल्पना व्यवस्था हे तुहू यह पहले उसमें जो अयर का संस्क्रण है उसका यह मेरे पास नोट है 25-26 पेज उसमें यह है और उस पर पद्धति कहते है वाग भिद्यमाना देशादी विवस्थाम कल्पयती यथा एते दाक्षणात्या एते गवड़ा है तो इसलिए जो मूल जो है वो कहां से आता है जो शब्द जो है वो निकल कर जहां से आता है वह जो स्थिती है वहां अभ्यंतर स्वोट की स्थिती है ऐसा मैं समझता हूं और यह अभ्यंतर स्थिती है इसमें सारी भाशाएं एक हैं इसलिए वह एका विद्या निमंदनत्व अभ्यतिक क्रांता भग्तियरी उसको कहते है मुझे लगता है कि मैंने कोशिश किया आपकी शंका के समझता है इसमें बहुत वईमत्य का अवकाश नहीं है चुकि आपने उद्धर्ण दिया है उनका लेकिन मेरा स्वयम का ये मानना है कि स्थोर्ट जो है चुकि स्थोर्ट शब्द की जो वित्पत्य बताई गई है वो अर्थमें थोड़ा सा बेद और भेद अगर नहीं होता तो स्थोर्ट ईपत्य उसकी नहीं बताई जाती अब उन में कैसे एक तारता बैठाई जाए कैसे दोनों में परसपर संबंध बैठाया जाए ये एक विचारणी ये विशय होगा और मेरा ख्याल है कि आगे चल करके हम लोग जब चर्चा करेंगे तो इस विचारणी ये विशय पर वादे वादे जायते तत्वबोधा के नियम के अनुसार कुछ ने कुछ तत्वबोध होगा जरूर क्योंकि ब पश्यंती भी है तो बुद्धिस्त शब्द और उच्चरित शब्द इसमें तो अंतर सबने माना है और उसको मानना आवश्यक भी है बिना उसको माने काम चलता नहीं है लेकिन बुद्धिस्त शब्द का स्वरूप क्या है और उस स्वरूप को लेकर के किस प्रकार से व्य अर्थात्मक है? बुद्धिस्त शब्द क्या ध्वन्यात्मक है? बुद्धिस्त शब्ध जो है इन दोनों का मिश्रित रूप है? इन सब पर थोड़ी सी चरचा अपेक्षित होगी. अगर अर्थात्मक है तब तो हम कह सकते हैं कि सभी भार्षाऊं में एक रूप है. लेकिन अगर उसका ध्वनी से कुछ भी संबंध है तो मुझे ऐसा लगता है ये मेरी very polite submission जिसे अंग्रेजी में कहते हैं कि उन दोनों को हम एक शायद न कह सकें क्योंकि ध्वनी तो प्रतिभाशा भिन्न है और अगर प्रतिभाशा भिन्न है तो फिर अनुवाद जो होता है वो शब्दों का होता है अनुवाद जो होता है वो भावों का होता है चुकि मैं बहुत अनुवाद की पक्षधर नहीं हूँ ये मैं पहले ही इस पष्ट कर दो मेरा ये मानना है कि भाशा का अनुवाद नहीं किया जा सकता है हम जो करते हैं वो केवल शब्दांतर करते हैं और बहुत दार शब्दांतर करने में अर्थका अनर्थकर डालते हैं क्योंकि भाषा के पीछे जितने प्रेरक्तत्व होते हैं वो प्रत्यक भाषा में भिन्ना होते हैं वो एक अलग विशा है उनकी चर्चा करने लगूंगी त तो बहुत विस्तार हो जाएगा. इसलिए अनुवाद जो है, वस्तुता केवल शब्दांतर मात्र नहीं है. तो क्या यह मानना उचित होगा कि मध्यमा के स्तर पर या पश्यंती के स्तर पर सभी भाषाएं एक ही हैं? अगर सभी भाषाएं एक हैं तो प्रतियक भाषा में भेद कैसे होता है? मैं जी सब विचार के बिंदू जो प्रश्मे मेरे मन में तरंगों की तरह तरंगाई तो हो रहे हैं आपके सामने रखती जा रही हूँ मैं इनके जवाब की न अपेक्षा कर रही हूँ न आपसे अभी अनुरोध करूँगी लेकिन ये तरंगे उठ रही हैं और मैंने सोचा कि आपके जैसे विद्वान के आगे रख देने पर संभव है इन तरंगों में कभी शांती का अनुभव हो सके लेकिन आपकी इस प्रस्तुती पर आपको बहुत-बहुत बधाई और बहुत-बहुत अभिनंदन आपने इतने कम में गागर में सागर भर दिया है कि जैसा त्रिपार्ठी जी ने कहा कि जो यहां विचक्षन नहीं है वो कुछ विजक्षन अता के करीब जरूर पहुँच सके होंगे इसलिए पुनह-पुनह अभिनंदन धन्यवाद जी आपकी बधाई के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद थैंक्यू वर्यमाज प्रोफेसर दिप्टी त्रिपाठी जी हमारे साथ हमारे संस्थान के पूर्वन निदेशक प्रोफेसर जैपाल उसे बिलकुल हो रहा हूँ बाकि जो सामानिय रूप से बात हो रही है वो मैं बातों को जड़ा दाशनिक परिभाशाओं की अपेक्षा जो एक जवहर में चीज आती है उसके इसाब से ज्यादा समझता हूँ मैं सोचता हूँ कि हर जो पदार्थ है पदार्थ का मतलब यह है कि पद का मतलब है ध्वनी या शब्द और अर्थ का मतलब है कि वो जिसका वाचक है जिसको जिसके लिए उस ध्वनी का प्रयोग किया जा रहा है अब घट है तो घट को एक भाशावाले जो की हैं वो घट इस रूपने कहेंगे, दूसरे उसको जार कहेंगे, तीसरे उसको कुछ और कहेंगे, चौथे कुछ और कहेंगे, और जहां तक बुद्धी का सवाल है, तो बुद्धी में मुझे लगता है कि जो आर्थ है जो पदार्थ है उस पदार्थ की एक आकृती वहाँ पर बनती है केवल आकृती उस आकृती का कोई भी उसमें विशेशन या कोई और कुछ नहीं होता उससे कोई तात्परी भी नहीं होता वो किसी परपस को भी सर्व नहीं कर सकती आकृति जब उस आकृति में उद्भावना होती है उसके कुछ विशेष्टाओं की जैसे घट है अब घट वहाँ पर सामने रखा हुआ है तो घट के आते ही बुद्धी में अगर पहले से घट जो पदार्थ है उसको जाना हुआ है यानि वो बुद्धी का जो एक सेवड है उसमें वो सनरक्षित है उससे पहले जिसते से बच्चा जो भाशा सीखता है मिथिलेश जी ने जैसे बताया अपना सारा तो वो उसमें दो ही वो है अवाप और उद्वाप जब वो वक्के बोलते हैं सुनते हैं तो एक अंश को छ प्रहन करते दीरे दीरे भाशा करता जाता है समझता जाता है वो भाशा दिमाग में उसके आकर एक सनरक्षित होती रहती है जब वो सनरक्षित भाशा उस किसी पद का जो एक एक आकरती है उसकी एक सिर्फ स्वरूप है उसका अर्थ नहीं है कुछ नहीं है इस ढंकी जैसे ही बुद्धी में पहुंचती है तो बुद्धी में अगर संरक्षित उस आकृती क्या जो पदार्थ है वो है तो वो बुद्ध हो जाती है और उससे वो ज्यान बन जाता है अन्यता तो वो ज्यान होता ही नहीं है अन्यता तो आदमी के अगर वो नहीं है बुद्धी में तो स वहाँ पर आई थी इंद्रियार्थ के माध्यम से वह वहीं पर दुपत हो जाती है वहीं पर समापत हो जाती है बाकी ज्यान तो वही है जो सर्व व्यवहार हेतु ज्यानम यानि हमारा जितना भर भी व्यवहार है उसका आधार तो ज्यान ही है तो ज्यान वही है कि जब किसी बीद्ध के जो विशेषण है, उसकी जो विशेषटाएं हैं, उसके जो एक विकल्ब हैं बहुत सारे, वो उध्बुद्ध होते हैं, वो बुध्धी में होते हैं. तो भाशा जो है वो मैं सोचता हूँ कि उस भाशा का काम बस सिर्फ इतना ही है कि उसको उस पदार्थ के जो पद का जो अर्थ है जो पदार्थ है उस पदार्थ की आकृति को जो एक जैसे प्रत्यक्ष में है तो जो प्रत्यक्ष की जो पांचों हमारी ज्यानेंद्रिया हैं उनके माध्यम से बुद्धी तत्यों को पहुचा देती हैं यह मतलब मुझे व्यवारिक द्रिश्टी से लगता है सारा उसमें बाकी मेरे भरत्री हरी को मैंने कभी नहीं पढ़ा है और मुझे जान नहीं है बहुत बहुत धन्यवाद प्रफेसर विद्यालंकार जी आपने जो टिपन किया उसके लिए अभी अमारे बीच में बल्राम शुक्ला जी है उन्होंने एंड्रेज किया था या मतलब अपना माई का वीडियो अन्म्यूट किया था तो मैं आमंतरित करता हूं आपको कुछ था और मैं एक बिल्कुल छात्र की तरह इसको सुन रहा था मेरे एक प्रश्न जो संभावता आपसे चर्चा भी की होगी मैंने हम लोग भरत्रियरी को पढ़ाते हैं अपनी उद्धिक अनसार अखंडवाक्य और अखंडवाक्यार्थ वाद की बातें करते हैं स्पोर्ट जो है वस्तुता वाक्यात्मक ही है और जो अर्थ वाक्यार्थ आत्मक ही है ये चर्चा बार-बार होती है और जो द्वनिया है जिनको नई आईक वस्तुता शब्द समझ लेते हैं उसके उपे भ्रांत करो हो जाते हैं तो अस्तुतर ध्वनिया शप्द ने भरत्रिहरी से बहुत ही स्पष्ट है, लेकिन अगर हम इचिस पर ध्यान दें व्यावाहारिक रातल पर तो हम एक वाक्य को गोलते हैं, ध्वनिस्तर पर ही तो बुद्धी के स्टर पर ही है, तो ये बात ठीक है, लेकिन अगर तो अगर तुतर नहीं है, तो इक वाक्य को बुलते हैं, तो अगर राम जाता है, इस वाकिन अगर राम जी आपकी आवाज कर रही है बीच-बीच में, तो रेकिल से कनेक्शन का प्रॉब्लम लग रहा है, मैं मिथिलेश जी को मतलब आमंतरित करता हूं, यदि बलराम जी की शंका को या उनके जिक्यासा को समझ पाएं, तो उनका जवाब देने के लिए. असल में वो बीच में कुछ-कुछ कट गई आवाज, और इसलिए उनका जो मनतव्य है वो तो सुनाई पड़ गया, लेकिन वनतव्य तो वही है, जो मेरे से मेरे से मेल खाता है, क्योंकि मेरा यह कहना है कि नई आइक लोग जो है, उनका यह कहना है कि धुनिया सार्थक हैं, जबकि धुनिया सार्थक नहीं हो सकती, हम जो भाशा का प्रयोग करते हैं, वो वाक्य के माध्यम से करते हैं, वाक नहीं पूछ पाया, मैं यह कह रहा था कि अगर हम अगर वईया करणों की बात बिल्कुल सही हो, तो जब हम रियल लिंग्विस्टिक एंवायरमेंट में किसी एक ध्वनी के स्ट्रिंग का उचारण करते हैं, जिसको हम अभी वाक्य नहीं कह रहे हैं, उसमें, अगर राम जाता है, या कुछ इस तरह से बोलते हैं, जिसमें एक छोटा सा जो पाँज है, वो पाँज भी नहीं होना चाहिए था, अगर पॉज है तो इसका मतलब है कि वो तीन खंड है वहाँ और उसमें इस चीज को कैसे समझाया जाए यद्यभी व्याकरण का चात्र होने के नाते भरत्रिहरी जो है अधिक कन्विंसिंग लगते हैं और जैसा कि हमारे गुरुवों ने बताया है तो लेकिन इस प्रश्ण को अगर कोई नई आईक या ध्वनी शब्दवादी अगर प्रस्तुत करता है तो हम क्या उत्तर दे सकते हैं क्योंकि यह बहुत इंपॉर्टेंट यह विल्कुल विवहार की बात है कि तीन सेग्मेंट में हम उसका उचारन करते हैं यह तो ठीक है आप ठीक करें कि वो शब्दों में उसका विभाजन करके तब हम उसको समझते हैं तो यह केवल मात्र एक वाक्य को अर्थ को समझने की सुविधा के लिए उपाए है ऐसा तेरी कहते हैं लेकिन सुनने से पहले वक्ता बोल रहा है वक्ता के बोलने के अंतरगत यह फिजियो लॉजिकल क्रिया हो रही है कि वो तीन खंडों में बुद्धी के स्तर पर समझने के बाद हम उसमें अलग-अलग करते हैं यह तो बात सही है वो तो वाक्यार्थ के लेवल की बात है लेकिन उन ध्वनियों के निश्पादन प्रक्रिया के अंतरगत जो सिग्मेंट्स आते हैं उसकी हम किस तरह से लाख्या करें हैं उसमें हम खंड पॉजिस जो आ रहे हैं डॉक्टर बल्राम जो हम बोलते हैं तो कई बार ऐसा भी होता है कि आप आपने किसी वाक्य को बुला अधूरा या अभी जैसे हो रहा है कि आपकी बात को मैं कहीं समझ पा रहा हूं कहीं नहीं सुन पा रहा हूं लेकिन फिर भी आपका आशे काफी हद तक समझ में आ जाता हैं बाकी यह तो ठीक है कि अलग-अलग पदों के बादियम से अब बहुत बार ऐसा भी होता है कि हम कोई एक पद को नहीं समझ पाते हैं तो और उसका अर्थ डिक्शनरी में देखते हैं डिक्शनरी में उसके अर्थ को देखकर फिर उसमें से दो-तीन-चार तरह के अर्थ देखते हैं उन दो-तीन-चार तरह के अर्थों में हमारे वाक्य में क्या बैठता है उसके पहसाफ से हम वाक्य के हैả fully लेकिन फिर भी यह तो है फिर भी वह तो एक समझने की सुविधा के लिए है न ऐसा नहीं है कि वो हम को एक पद नहीं समझ में आया वाक्यवादी ये कहेगा कि पूरा वाक्यए ही समझ में नहीं आया है कि तो इसलिए give 계间 जो अलग-अलग सेगमेंट्स में हम उसको सुनते हैं वो भी उसको समinho का एक उपाय अगर हम अगर वाक्य जो है वो हमारे बुद्धिस्त स्फोर्ट से निश्पन हो रहा है उन्होंने तो उसको उसको हम समझ रहे होते कि हम एक ही एक एंटिटी में बोल रहे हैं तो एंटिटी में बोलना चाहिए तो किसी तरह के segment segmentation जो है वो नहीं होना चाहिए था. बहुझे हो हम बोलते थो बोलते हैं तो बोलते हुए उसको लगातार बोलते हैं लेकिन उसको अपना जो अर्थ को स्पश्ट करने का एक तरिका होता है आदमें बोलता है तो किई बार खुद भी सोच सोच कर बोलता है अब बोलता है तो उसको बोलना ऽूप चाहता है उसके मन के पीछे कुछ ना कुछ है zwlep पर वो वाक्य ही है उस वाक्य को हम अधूरा बोल पाए हैं अभी अभी उसका जो स्वरूप है वो पूरी तरह से स्पष्ट नहीं हुआ है वो जब उसका स्वरूप हमारे सामने स्पष्ट हो जाता है तब हम उसको बोल भी पाते हैं और सुन भी पाते हैं अब अमरे साथ गैलेक्सी ए नेंकी पाउजी बेंज आप जो प्रश्ण पुछना चाहते हैं रेस किया है तो आप प्रश्ण पुछे अपना माइक अन्मुट करके अब द आपके विल इंसेटुट के साथ जो बी परप्रवह मतंअच यू जो जाति प्रफेसर अबसादी बूस्टने सारु पाहिं सारु पुछना उर्मः है जय्ट्य। झाए टूं गारिड़नी टीस पातोने लादयल एंसे हो इंसे पहलं जो जोलाने ahí called the सारे PhD दॉक्टर है, I am just absolutely nothing and my Hindi is just zero, so my Pali and Sanskrit is even minus zero, but थोड़ा सा कुछ सुन ली आप में से, आपने रुषब जी की बहुत बात की, तो में clarify करना चाहती थी के वो हमारा रुषब देव जो बगवान है, वो ही उसी टाइम से ये आपने रेफरेंस किया था, सो ऐसा थोड़ा कुछ सुनके, जानके, सभी के साथ, शेयर करके मुझे भी अच्छा लगता है, so thank you once again to BL Institute and Tiwari ji, Jitubhai ji, आपके IT or professor and I look forward to next week, I am from London, Jitubhai knows me now, thank you. जानकारी अहितियातिक रूप से है नहीं लेकिन ऐसा माना जाता है कि वो भत्रेशी के बात के हैं, जबकि आप जिद्न रिशब देव की बात कर रही है, वो रिशब देव तो मुझे लगता है कि भगवान महवीर से भी पहले के शाहिद है न है बहुत पहले हैं, रसम तीर वह तो बहुत पुराना मतलब प्रागई ती हासिक कह सकते हैं उसे प्री हिस्टॉरिकल वह हैं व्रिशब देव जो हैं वह भरतिहरी की का समय जैसा कहा अत्रिपाठी जी ने कि उनको फोर्थ सेंचुरी के आसपास फोर्थ फिफ्ट सेंचुरी माना जाता है और कुछ लोग कैसे भी है प्रफसर साधूराम ने एक लेख लिखा था तो उनका यह कहना था कि भरतिहरी और उससे काफी पहले के हो सकते हैं कम से कम तीन-चार शताब्दी पहले के भी हो सकते हैं लेकिन उसके बाद भी भरतिहरी रिशब देव से काफी बात के होते हैं और रिशब देव वर्तिहरी की वृत्ती पर और उनके वाक्यवदिये पर वृषभदेव के समय तक लिखी जा चुकी थी। इसका अर्थ है कि वृषभदेव वृषभदेव के भी कम से कम तीन दो तीन शताबदी के बाद हुए होंगे। लेकिन उनका एग्जिक टाइम तो नहीं मालू है लेकिन उन रिषभदेव से इनका कोई संबन नहीं है। So thank you for the clarification. Thank you, Smita Ben. आप UK Leicester से बोल रहे हैं काफी आपती जिख्यासा के हम हनुमोदना करते हैं। आप किसी और को आपती जिख्यासा या प्रश्ना या शंका होता हैं। Pankaj Mishraji. Pankaj Mishraji, mic and mute करके प्रश्णी. सबको मेरा प्रणाम और जब से घोषना हुई थी तब से सर के सव्याख्यान को सुनने की प्रतीक्षा थी। और आज सर को बहुत दिनों के बाद सुनने का मौका मिला। लोग चक्षू से यग्य की चर्चा करते हैं। मैं सदेव इसे श्रोत्री यग्य कहता हूँ। सर को हमने सुना कानूं के लिए यग्या। मेरा प्रश्ण है एक पूर्व पक्ष की तरह है। कुछ हो सकता है कि बेट भी इस पे क्रियेटो हो। मैं मानता हूँ शब्द अनित्य है। क्योंकि हमने अपने मुह से निकलने वाली ध्वनी को स्वयम कूटानू बढद्ध किया है। शब्द का निर्मान केवल मनुश्य करता है और अर्थ भी वही तै करता है। अगर ऐसा नहीं होता तो वेद के अर्थ कई वेद के शब्द के अर्थ नहीं बदलते और मेरे पंकज का नाम कमल नहीं होता तो इस स्थिति में इस शब्द को ब्रह्म या नित्य कहे जाने का अचित्य क्या है यदि यह नित्य होता तो सारे विश्व के लिए एक ही शब्द में आता एक तो यह प्रश्ण है एक जिग्यासा है मेरी और दूसरा है तर्क को ले करके जो यह कहते हैं कि आगम के विरोध तर्क जो है वह तर्क नहीं वह स्वयम आगम के ही की विरोध में कई प्रकार के तर्क कर जाते हैं जैसे अगर हम भत्रीहरी को ही यह माने कि नहीं नीती शक्कमादी की रचना की अगर दोनों भत्रीहरी को एक माने तो इसमें कई सारी ऐसी बातें कही गई है जो आगम विरोधी है सर आपकी टिपनी समय देने के लिए धन्यवाद प्रंकर जी स्वरूब जो है वो नित्य हो सकता है जो एक प्रवाह में हो ब्रत्रीहरी का यह मानना है कि यह उन्होंने कहा यह प्राणिना में साचैशा व्यवस्था नित्यत उच्चते कि जैसे प्राणियों में यह प्रवाह नित्यता होती है इसी प्रकार से शब्द में भी यह फिर ये प्रशन उठेगा कि शब्द का संकेत कैसे हुआ या तो यह है कि भाशा जो है वो किसी ने बनी मनाई दे दी ईश्वल ने वो भाशा दी लेकिन भरतिहरी का ये कहना है कि ऐसा कोई समय हमको दिखलाई नहीं देता पीछे तक चले जाएं कि जिसमें को शब्द नहीं ह है ये भी तो शब्द के द्वारा बतलाया जाएगा और अगर ये भी शब्द के द्वारा बतलाया जाएगा तो शब्द तो किसी ना किसी समय था वो शब्द में परिवर्तन होते रहते हैं वो एक प्रवाहनित्यता है लेकिन शब्द नहीं था कभी ऐसी कोई स्थिति नही बहते हैं कि और यह यह तमाम जो भी शास्त की रचना जो भी व्यक्ति करेगा वो यह कहेगा कि आप अपनी परंपरा का उच्छेद क्यों कर रहें ऐसा तरक क्यों दे रहें जो और खासकर अद्ष्ठ विश्यों में जो जो विश्य दिखलाई नहीं पड़ते हैं उन विश्य तर्क कहते हैं कि आप खाली उसको बढ़ाय चले जा रहे हैं बढ़ाय चले जा रहे हैं और परमपरा का आपको कहीं ध्यान नीए एक बिनोबा जी का मुझे वो ध्यान आता है बिनोबा जी ने अपने गीता प्रवचन में एक जगे यह कहा है कि मैं अपने पूरवजों का एक संख्या है जो उसको वर्जित मानती है तो उनका कहना यह है कि जो पूर्वज हमारे थे उन पूर्वजों के कंधे पर मैं चढ़ा हुआ बच्चा हूं और इसलिए मैं और ज्यादा दूर तक देख पा रहा हूं इसलिए उसका तर्क जो है वो मुझे को दिखलाई पड़ है इसलिए आपके आवाज रूप गई है अभी इसलेश्टी को कोई को इसलेक्शन का प्रॉब्लम लग रहा है तो इसलेश्टी के आवाज रूप कही है मैं आप राप्र वो निकल गए हैं यह अभी है वो लेकिन नेट्वर्क प्रोब्रों की वज़ाद से सई से जुड़ करता हूं अपने इस वार्षान के लिए वार्षान पर विशेश टिपन के लिए दनेवाद लेकिन इतने गंभी और पैदुशिपूर्ण भार्षान के ऊपर एक कैसी टिपनी की जाए यह मेरी समझ में नहीं आ रहा है मैं तो केवाल एक आभार या करतगेता ही व्यक्त कर सकता हूं कि इतने बहुत वर्षों के बाद में इतना गंभी और इतना विद्वत्ताफूर्ण भार्षा के ऊपर मैंने सुना ऐसे भार्षातत्व का अध्यायन और विश्लेशन वी वेरा उश्य भी रहा है कभी लेकिन आज इस गंभ अधिर्टा के साथ में उन्होंने इसका विवेचन किया वो एक अध्विती था उन्होंने मुखे रूप से आप आप सभी ने देखा कि वो कितने सारे दर्शनों का उन्होंने इस पर शिकिया और उनके विचारों को भी इसमें अपने व्याकरन दर्शन के विचारों के उसकी जो जो वर्ति थी उसके उपर उन्होंने विचार किया टीकाओं पर विचार किया नागेश तक आए और अन्य निजाने कितने विद्वानों का उन्होंने वो लेख किया मुख्यूरूप से जैसा कि वो स्वेम कह रहे थे कि मैं वस्तुदा इस को व्याख्याई करना चा का कइस पोश्चिका अर्था एक कुंसेप्ट, एक अवधार, एक पूर्ण. विचार , एक विचार की लंबी परंपरा नहीं लेकिन एक विचार , धंड, जो कि फिर हम लोग शब्दों से व्यक्त करते हैं या धनियों से रेक्ट करते हैं, वो धनिया अलग-अलग प्रकार की हो सकती हैं, तो वो एक निश्क्रम भार्षा तत्त, जैसा कि उन्होंने कहा, आवश्यक नहीं है, कि वो हर बार वही शब्द उसी प्रकार से या वही शब्द प्रयुक्त किये जाएं, उसी से आप उसी को स्कॉट कहते हैं, तो इस शब्द मैं जहां तक उनको समझ पाया हूँ, वह वह बास्थिश्क में वो आवस्थित रहता है, विचार है, एक अवधारणा है, जो की भार्षा के द्वारा, और कभी बिना भार्षा के भी कोई आवरश्यक नहीं है, कि भार्षा से ही हम स्कॉ को रोड़ की अभिवयक्टी को सीमित करना होगा क्योंकि बहुत सारी भाशा जो है केवल शब्दों के उपर निर्भर नहीं है गिरो इस तु मौनम् ऩॉर्व कश्या सांचया वह आज कल अगरेजी में बॉडी लेंगविस कहती हैै उससे भी आ सकते हैं कि व्यक्ति क्या चाहता है वास्तरिक्ता क्या है उसका मत्थ क्या है उसका जैसे दूसरे शब्दों में कहिए कि वह स्पोर्ट क्या है तो कोई आवश्यक नहीं है कि वह शब्दों के द्वारा व्यक्त हो और वो भी आवश्यक नहीं है कि एक शेत्र में जो शब्द चेत्र में उसी प्रकार के भाव को आप रिक्ट कर सकते हैं और इस पूर्ट जो होता है वो जैसा कि उन्होंने बताया बहुत इस्पष्ट और इसमें ग्रियंतों के उद्धरण देदे करके बताया लगभग पूरा का पूरा हमको लगता वाक्ति पदी तो उनको कंठस्त है सारे श्लोग जो हैं वो मौकित बोलते चले जा रहे थे तो वो तो एक जैसे बिजली कौंधती है एक मस्तिष्क में जब हम बोलते हैं या को इवचार होता है तो एक प्रकाश की तरह आता है जिसको की व्यक्त करने के लिए हमको ध्वनियों की आवशकता होती है और ध्वन है तो वो जो इस पोट की जो एक अवधारना है उसके उपर उनका उपकाश था जिसमें की उन्होंने बताया कि इस ही इसको हम एक अखंड वाक्यार्त भी कह सकते हैं क्योंकि वाक्य पदिये में इसके वासा उध्ण दिया था उन्होंने बलराम जी ने तुम की आवाद हम संद्ध में नंथालना कि जंदे वर में युट्यारिवला नहीं वाक्यात पदा नाम अत्यंतंव ह। मार्ण में व्यव होते हैं और वाक्य में पद होते हैं ऐध्य वाक्य ही होगता है और शब्द जो है उसकी केवल आउपचारी की सत्ता होती है, उसकी बुद्धिस्थ सत्ता होती है, बुद्धी में होता है, उसको किसी भी रूप में, किसी भी द्वनी से, अलग-अलग धार्शाओं में, अलग-अलग भनी उसे व्यक्त किया जा सकता है, वो शब्द जो है, वो बाहिय सत्ता का करते हैं आगम और इस मुर्टी के अंतरपद उन्हों ने कार्टी प्रकाश डाला मीमा सामेश्व दिलिंग वर इत्यारी जो है उनके उपर प्रकाश डाला यह सब कितने अंगों से वाक्यार्थ बोड़ होता है आपने कहा तर्क और आगम के उपर अभी तरफ चर्चा हुई थी तो मैं उसके उपर द्वारा नहीं बोल लिए एक प्रकार से जो पश्यंती है वाक्यों कि बैया करुणों की सबसे अधिक महत्वपूर्ण एक भाशा तत्व है अशा का अंगोंगोंगोंगोंगोंगोंगों एक प्रकार का विशेश भाशन था और बहुत ही गंभीर भाशन था ये सब ही ने अनुभव किया था हम उनको अपकिन शब्दों में दन्यवाद दें बस्तिता दन्यवाद जो है वो एक बहुत ही थोड़ा और बहुत ही अल्प आभार विक्त करने वाला होगा ये हम लोग बस्तिता है जितने आभाई उनके हैं इस बार्शन से और इस लोग बार बार सुनें रिकॉर्ड किया है और इससे बस्तिता हो उनको बार्शा तब समझने में सहायता मिलेगी तो मैं अब अपार भ्रक्ष महोदेश्री विते द्रभाई शाह से वह कुछ वाक्यों में आपका आभार विक्त करें कि हम सब बस्तिता हो और आभारी हमें के सब्सक्राइब करने में सहायता मिली है उन सब को भी हम धन्यवाद देते हैं उनके प्रतिक भी आभाद्वक्ति किया जए दन्यवाद प्रफेसर जी सित्रिपाठी जी इस अगले शनिवार प्रफेसर दरम चंजी जैन बार्शा विक्यान पर देंगे एक महत्पो पुर्णा विश्याई होगा आप सभी को में अमंत्रित करता हूं अगले व्याख्यान के लिए आज हम इस करेक्राम को यह को पुशित करते हैं